जब भी हमने का कि यहां करने चल रहे हैं यहां करने चल रहे हैं फिर बटारेंगे तब बता देंगे अब अगर फीस की दीशा में देटेंड-टेटमेंट आता है किताबे लिखवा दी गया है थोड़ा बहुत बताने के लिए तो बाकि लोग निल पॉइंट पर है बिल्कुल वहाँ उनके अभिलेक तो मुझे मिले नहीं लेकिन मैं तीन दिन का टाइम दिया था वो लोग मुझे अभिलेक लाके दे दिये हैं उसमें मेंडर कॉंसल आफ इंडिया का लेटर तो है लेकिन यूपी गवर्मिल का कोई लेटर नहीं है तो अभी यह जाच मैं अभी करूंगा मैं अभी इसके बारे मैं कुछ कहना जन्दवाजी होगी मैं भौतिक सत्यापन के लिए कालेश के बहुतिक सत्यापन के लिए पारे मिल कॉंसल आफ इंडिया से ना कि किसी सिकायत के जांच के संबन गाया है ना तो इसमों ने मुझे कोई लेटर दिया है ग्या पर आप इसको जाचे है हमारे पास कोई INVISTYGATION कोई लेटर नहीं आय जिस पर प्रोविजनल एफिलेशन ग्रांट किया गया आज भौतिक सत्यापन के बाद ही इनको सपोर्ट लेटर इसू होगा जो जिनके संबंधि सीमों को जाएगा एंड इस्टेट गवर्णमेंट को जाएगा एंड एक कापी इनको रिसीप होगी तो क्या इस बीच में यह बच्चों कर सकते हैं कर सकते हैं और प्रोविजनल इफ रच के बादब कर लोघा पर फिलेसन अपर फिलेशन के बाद बच्चों का एडिमीशन कर सकते हैं जी अगो कुगरान को उसके बाद कर सकते हैं